सो हेलो गाइज वेलकम टू रेंड न्यू वेलोरेंट वीडियो जहां पर हम यह वीडियो में बात करने वाल है बाउट वेलोरेंट एपिसोड 3 एट 2 बैटल पास की वेपन स्किन्स के बारे में एंड रिवीवी कर देंगे कैसी यह लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए वैसा मेरा परस्नल यह पूछ रहे हो तो मैं यह बैटल पास नहीं लेने वाला बिकॉज गन स्किन्स बहुत ही चीफ है वाई क्या बोले वाई तो वेरियंट्स जो आने वाले एंड मुझे यह फर्स्टाइम दिखके स्किन्स को एसा लगा के तूड़ा जापानी से रोयल लुक देने का ट्राइग या था लेकिन कलर्स उभर के नहीं आ रहे मुझा उतना नहीं है अगर आपको स्किन्स मंगते एट चीफ प्राइस तो यह अग्रेश बूश एंड रेडिश एंड लास्ट थोड़ा ब्लू एंड गुल्डें धीह फिर नेक्स्ट है के मार्शल कि स्किन पार्शल के चार वेरियंट है नॉर्मल वही कलरज आप इसमें भी कुछ खास नहीं है फिर नेक्स किन्स फेंटम की है एक्ट वन में वेंडल की था इसमें यह स्किन्स है एंड यही डिफरेंस है जो क्या है बूलू यह फूर है इसमें भी मुझे भाई क्या बूलू मैं क्या असा भाई यह जो मिली वेपन की स्किन है यह मोसली आप केटेक की समझो केटेक मिली है सिर्विस को स्वार वाला लुक दिया है बाकी सब कुछ सेम ही रहगा इस मुझे ऐसा रखना चाहिए था कि चाकू आकू मलब जो भी मिली है वो छोटी रगर दे या फिर कोई अनिमेशन डाल दे न फिर नेक्स किन नेक्स किन है बक्की की यह फोर वेरियंट से ग्रेश ब्लुष रेडिश एंड ब्लुष वन और मुझे अंदर से लग रहा है कि जो भी सारी गन्स किन है वो छोटी दिख रही है इन देस स्किन यह छोटी लगरी ज्यादा एक्ट वन में शायद से नॉर्मल लुक था लेकिन यह वाला मेरको बिल्कुल पसंद निया यह वाले एंड नेक्स्ट स्किन वेरियंट है इस वेरिश इसमें थोड़ा काववा वाला थीम देने की कोशिश किया शेरिफ जो लोग यूज करते शेरिफ गवन की बात नहीं कर स्टिंगर की एंड जच की स्किन मिल जाएगी यह वी स्किन मुझे उतना मतलब उतना फैसिनेटिंग और इंसे नहीं लगा और इस पे थोड़ा अगर आप जूम इन करके देखो तो गलास जैसा इफेक्ट भी डालने की कूशिश किया लेकिन नहीं मतलब नहीं मजा आया इन प्रेटरों में आपको ओर्डीन, गार्डियन, आप एंड वेंड ल कि स्किन मिल जाएगी और मैं परसनल नहीं मुझे प्राइम वाली फील इप्राइम वाली वायप सारी फिर मतलब इसमें भी कुछ एनिमेशन नहीं होगा इसमें इस जज़स्ट गलर डाला है यह प्र परपल वाला लूग दे दिया है जिससे थोड़ा डिफरेंस हारा है बट आलसो इस वन इस आलसो नोट लुकिंग गुड बस क्या ही बोले बाई कलर कर दिया है वसकीन को वही गान है लेकिन कुछ डिफरेंट नहीं डाला वैसे तो आप ग्लिच पॉप वो सब स्किन में देख तो भाई ये वाले प्लेयर काड्स बहुत अच्छा है एक 2K बैटल पास के जो प्लेयर काड्स है बहुत ही अच्छा है फेर्स्ट इस अपाऊट फीनिक्स वसस फीनिक्स आइटिंध कि रिफलेक्शन वाला आए वो पिला रहा है उसमें बहुत करने फिर और एक इंप ऐस्ट बैयर इंबस फर एक इसट्रा घेंट शार्ट के पास घूमारी तो फिर अगेन सेम है जट एक्विपिंग वेंडल बट इन गोल्डन लुक स्कोप खोला हुआ है स्कोप में जट दिखरी और वो स्कोप का कलर गोल्डन दिया है और अरलियर मैंने वो बताया था उसमें वो गोल्ड कलर नहीं था फिर एसेंट मैप है पुरा ब्ल्यू थीम में फिर नेक्स्ट इस आई तिंग समवन मेकिंग द़ आर्टिशन स्किन्स जो आमने पहले देखा था आर्टिशन स्किन्स वही बना रहे टेलरिंग और उसका भाई फिर नेक्स्ट इस रिडियंट इकनफॉर्म्ड प्लियर कार्ड है वो उसमें भी भाई लेकिन सब कार्ड सही है मस्त है थोड़ा मैनत गन स्किन में भी कर देते तो ले लेता भाई बहुत सारे लोग ले लेते अनुछ ये समझ नहीं आ रहा बट आई थिंग यह कुछ नेक्स बैटल पास या फिर नेक्स कुछ कुछ नया आने वाला उसके बारे में है वह सकता है कि खतरना है एंड फिर हम बडीज में आये तो एक टाइम क्लॉक है फिर एक प्लेन है फिर एक प्लांट ग्रोर है फिर कॉफी है स्टार्बक्स और वाट फिर एक टार्गो शीप है तुरे आर्टिशन वाला एक कप है जर्क भी बोल सकते हैं फिर अल्सो कुछ बड़ीज बिट्पॉइन डोजे कोईन की ऊपर भी है जैसे कि आप देख सकते हो दिस इस वन डोजे कोईन एंड एपिसोड थी यह तो नॉर्म के सिर्फ एक्सप्रेशन आ रहे हैं एंटे एंटे यह वाला फिर लॉव ऑवर हिट नहीं ब्रिम्स्टोन ब्रीज वाला फिल क्रैप के साथ मुझे ले रहा है किल जॉए है के ओ है फिर बापिस किल जॉए वाला लोक है वित शूज फिर यह कप का स्प्रे जो की बड़ी भ रहा है फिर नो जच वाला एक है फिर बारी शूरी और जैट इसमें भीग रहे है वह वाला है भाई रिवाइड में जैट का भी मनला भी है मीम से इंस्पारो के स्टिकर्स बना रहे वे क्या यार सो डिस इस अल अबाउट था निव बैटल पास ओफ एपिसोड थ्री आप बता सकते हो परमेंट में आपको कैसा लगा यह को तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगा सीवाइड बैटल पास के लेर कार्ट बहुत अच्छे है अगर कुछ कां कर देते गंश्रींच में तो ले लेते बाई लेकिन मैं तो नहीं लेने वाला आप बता समते हो आप अच्छा लगा ये वैलोरेंट का बेटल पास नहा वाला दो कमेंट डाउन और अलसो मैं कमें रूपोच डाली दिंगा तो बाई गाईज और थैंक्स वर वाचिंग दो सब्सक्राइब